वेलकम दोस्तों स्वागत हैं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में कोटी ले गलासे स्कुर्यागोटी आज हम लोग जानने वाले हैं बरसा कैसे होती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं यह जल छितर है जहाँ पर पा सूरज की गर्मी जल सतहों पर पड़ती है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से सूरज की कीड़ें जल के सतहों पर पड़ रही हैं और इस तरह से आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सूरज की कीड़ें तेजी के सांद धरातल पर पड़ रही हैं और यहां से जल छेतरों उसे वास्पी करन की किल्या होती है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं वास्पी करन किस परकार से हो रहा है तो ये वास्पी करन हो रहा है और ये लगातार ये परकिल्या लंबे समय तक होती रहती है ये प्रोसेस सुरज की किर्णे जैसे ही धरातलिये छेतरों पर पड़ती ह और धीरे धीरे वास्प के रूप में जल को उपर की और खीच कर लेकर जाती है और ये जो प्रक्रिया होता है ये लंबे समय तक लगातार चलते रहती है ये आप देख सकते हैं वास्पी करन किस प्रकार से हो रहा है और ये वीडियो आपको बहुत आसानी के साथ हर चीज को समझाने में सक्षम है ये आपको आसानी के साथ वर्सा कैसे होती है इस प्रोसेस को बहुत ही आसानी के साथ समझा दी जाएगा और इस तरह से और सभी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एकदम यकीन मानिए कि आपको हर चीज, हर टॉपिक, बिल्कुल बारीकियों के साथ एकदम नए तरीके से आपको समझाया जाएगा तो आप देखी रहे हैं ये किस परकार से ये इमेजीन के माध्यम से आपको हर टॉपिक पे जनकारिया दी जा रही है तो वास्पी करन का जो दर होता है वो लगातार वायू मंडल में हो रहा है आप स्क्रीन पे देख रहे हैं और ये परकारिया लंबे समय तक चलती है और उसके साथ ही धीरे धीरे ये छोटे छोटे बुंदों में बननी सुरू हो जाते हैं आप देख सकते हैं जलवास उपर की ओर गये हैं छोब मंडल में और यहाँ पर तापमान कम हुआ है और इसके साथ ही अप छोटे-छोटे बुंद भी देख रहे हैं ये कॉंडेन जेशन है और ये संघनन की किल्या धीरे-धीरे हो रही है इस तरह से संघनन की किल्या हो रही है आप समझ सकते हैं इस चीज को संगरन की किल्या लगातार होते रहती है ये एक से एक छोटे छोटे टुकडों में जल की बुंदे आपस में मिलती रहती हैं और ये आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं ये छोटे छोटे टुकडे किस परकार से यहाँ पर आपस में जुड़ रहे हैं और इसके साथ ही ये सब ही आपस में जुड़कर आप देख रहा है बादलों का निर्मार दीरे दीरे हो रहा है और ये आपका बादल बन गया है और इस तरह से बादल बनने के बाद ये बरसा होने के लिए तयार हो जाता है तो इस तरह से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें अनेक परकार के वीडियोज तो चलिए अभी हम लोग देख रहे हैं कि संगहनन की क्रिया किस परकार से हो रही है चरियाब ये छोटे छोटे जो बुंद होते हैं ये आपस में जुड़ना सुरू होते हैं ये आप देख रहे हैं छोटे छोटे जल के बुंद एक दूसरे के समीप आते हुए और ये सभी एक में एक जुड़ते हैं आप देख रहा हैं कि ये छोटे छोटे जल बुंदे बहुत ज्यादा मातरा में हैं और ये एक में एक जुड़ रहा हैं और ये बड़े बुंदों का निर्मार करते हैं ये छोटे छोटे संघनित बुंदे बड़े बुंदों का निर्मार करते हैं और अधिक भार होने के कार ये धीरे धीरे पृत्वी की सता की ओर आकर्शित होकर गिरने लगते हैं आप देख रहे हैं किस परकार से बारिस की बुंदे संगहनित होकर पृत्वी के समीप पहुच रही हैं और ये आप आसानी के सांद समझ सकते हैं इस चीज को तो ये प्रोसेस लगातार होते रहता है जिसके कारण बारिस होती है तो ये आप देख रहे हैं बादल बने हुए हैं और बादल में छोटे छोटे जो जल के बुंदे हैं वो एक में एक मिलकर किस परकार से बड़े बुंदों का निर्मार कर रहे हैं और ये धीरे-धीरे नीचे की और अगरसर हो रहे हैं आकर गिर रहे हैं ति ये बहुत ही आसान प्रक्रिया होती है य इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की प्रयास मेने के लिए है और मुझे विश्वास है कि ये आपको आसानी के साथ समझाने में सक्चम है और इस तरह से बहुत सरे विडियोज आपको इसी प्रकार के इमेजीन के द्वारा 3D विडियोज आपको मिलते रहेंगे तो चलिए इस तरह से वास्पी करन हुआ उसके बाद में जल के बुंदे जुड़ी है उसके बाद ये धीरे धीरे बड़े बुंदों में बदल जाती है और बड़े बुंदों में बदलने का मतलब होता है आप देख रहे हैं कि तेजी के साथ बारिस होने लगा और इस तरह से ये बारिस तेजी के साथ होती है जिससे नदियों में जल की मत्रा पूरी हो जाती है और इसके साथ ही तापमान के दर को भी नियंतरित करने में मदद मिलता है तो आप आसानी के सांद देख रहे हैं धरा तलिये छेतरों पर बारिस किस परकार से हो रही है और ये नदियों के दवारा ये आप नदी की भी तस्वीरे देख रहे हैं ये नदिया जल को ढोकर समुद्रों मे लाकर मिला देते हैं